नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे Pantop D S R capsule के बारे में। इसके फ़ायदे, नुकसान, इस्तेमाल करने का तरीका और कितने दिनों तक इसको इस्तेमाल किया जा सकता है, इन सभी बातों को इस वीडियो में जानेंगे, तो वीडियो को पूरा देखिएगा। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दीजिए सब्सक्राइब, साथ में जो घंटी वाला निशान है उसे ऑल पे टच कर दीजिए ताकि आपको ऐसे ही वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो दोस्तों, Pantop D S R capsule आता है एरिस्टो कंपनी का और 10 कैप्सूल का पत्ता होता है और एक सौ सत्तर अस्सी समथिंग इसका एम आर पी होता है। मेरे पास पत्ता जो है वो यूज़ किया हुआ है, तो मैंने सोचा चलो इसका वीडियो बना देते हैं आपकी नॉलेज के लिए। तो दोस्तों, इसमें जो सॉल्ट है, कंपोजिशन है, वो है पेंटोप्राजोल सोडियम और डोमपरिडोन, दोनों का कॉम्बिनेशन है। तो चलिए बात कर लेते हैं इसके यूजेस की, किस काम में इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों, इसका उपयोग एसिडिटी, गैस को ठीक करने के लिए किया जाता है, जैसे कि पेट में गैस बनना बहुत ज़्यादा, साइड में गैस बनना और पेट भरा भरा लगना, एसिडिटी हो जाना बहुत ज़्यादा, खट्टे डकार आना और भूख ना लगना गैस की वजह से, और छाती में जलन हो जाना और गैस की वजह से उल्टी होना और पेट में छाले हो जाना, पेट फूलना, सीने में जलन होना या फिर पेट में बहुत ज़्यादा एसिड बनना, गले में जलन होना, अफारा होना और प्रेगनेंसी में गैस एसिडिटी हो जाना, पेट में दर्द होना, पेप्टिक अल्सर होना और ज़्यादा दवाइयाँ खाने की वजह से गैस होना, गर्मी हो जाना, आंतों में छाले हो जाना, अल्सर हो जाना, कब्ज़ की प्रॉब्लम और भूख ना लगना, भूख गैस की वजह से नहीं लगती है और कई बार खाना भी शरीर को नहीं लगता है, उस कंडीशन में भी इसको कैप्सूल को इस्तेमाल किया जाता है। इसकी जो डोज़ होती है दोस्तों, एक कैप्सूल सुबह खाली पेट दिया जाता है पेशेंट को और साथ में और भी दवाइयाँ दे सकते हैं, जैसे कि जो सिरप होते हैं, एंटासिड सिरप होते हैं, उसका भी इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन डॉक्टर को चेक करा कर ही आपने इसका इस्तेमाल करना है, अपनी मर्ज़ी से इसका उपयोग नहीं करना है आपने। और इसे रेगुलर यूज़ करने को भी बता सकते हैं, दस दिन तो नॉर्मल बता ही देते हैं और अगर उससे आगे बताते हैं तो आप डॉक्टर की सलाह के साथ में ही इसका इस्तेमाल करना, ठीक है। इसके जो साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं वो है खुजली या फिर कब्ज़ होना या फिर चक्कर आना, दस्त लगना, सिर दर्द होना, मतली। और इन अगर इनमें से कोई भी प्रॉब्लम आपको पहले ही डोज़ लेने से होता है, यानी कि पहले ही कैप्सूल लेने से ऐसी प्रॉब्लम लगती है कोई, तो आप अपने डॉक्टर को ज़रूर बताइएगा। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करना भूलेगा। धन्यवाद।